आज हम जानेंगे और कुछ topic के बारे में ARP और RARP के बारे में लाश्ट कुछ classes में हमने IP address, MAC address के बारे में पढ़ा तो एक example लेते हैं जैसे कि आपको मेरा role number पता है मैं जिस college में पढ़ रहा हूँ आपको मेरा role number पता है पर मेरा नाम, मेरा date of birth आपको नहीं पता है मेरा नाम और date of birth आप जानना चाहते हैं तो आप उस college में जाके मेरे roll number फूचके मेरे roll number से आप मेरा नाम और date of birth जान सकते हैं यह फिर suppose आपको मेरा नाम और date of birth पता है पर उस College में मेरा Rol Number कितना है वो आपको नहीं बता है, वो आप जानना चाहते हैं, वो भी आप जान सकते हैं, तो वैसे ही, जैसे कि Rol Number क्या था, I.P. Address, और जो मेरा Naam और Date of birth क्या था, Mac Address, तो अगर आपको Rol Number पता है, मतलब IP Address पता है, और आप मेरा नाम और डेटोबर जानना चाहते हो मतलब आपको मेरा मैक अडर्स जानना है तो उसके लिए हम उज़ करते हैं ARP को आप मेरा IP अडर्स जानते हो और आपको मेरा मैक अडर्स जानना है मतलब आपको मेरा रोल लंबर पता है और आपको मेरा name और date of birth जानना है तो उसके लिए हम जो use करते हैं उसको बोलते है ARP और अगर आपको मेरा नाम और date of birth पता है पर मेरा role number नहीं पता तो अगर आप मेरा नाम और date of birth को use करके अगर आप मेरा role number जानना चाहते हो तो उसको हम बोलते है RARP इसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे, पहले देखते हैं, ARP, ARP का full form है address resolution protocol, तो यह protocol का का काम क्या है, इस protocol map IP address into MAC address, इस protocol का काम है, अगर आपको IP address पता है, एक device का, और आप उस device का MAC address जानना चाहते हैं, तो जैसे की, आपको एक student का role number पता है, और आप उसका, जैसे की, name और date of birth जानना चाहते हैं, तो उसके लिए जो protocol हमें मदद करता है, याप जो protocol facility प्रोवाइड करता है, उसक protocol, address resolution protocol का reverse, उसका उल्टा, उसका उल्टा मतलब जैसे की, आपको अगर MAC address पता है, मतलब आपको अगर एक student का, नाम और date of birth पता है, और आप उसका IP address जानना चाहते हैं, मतलब आप उसका role number जानना चाहते हैं, तो वो MAC address को इस करके, वो आपको उसका role number प्रोवाइड करेगा जाना जाना जो उसको बोलते हैं, आरे, आरप, इस protocol maps MAC address into IP address, मतलब आपके नाम और date of birth को उसका करके, वो आमें क्या प्रोवाइड करता है, उस particular student का role number प्रोवाइड करता है, उस particular student का नाम और date of birth को उसका करके, ओके, यह है आरे, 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 पी का का काम, तो समझा किये, RARP, ARP का काम क्या है? अगर आपको IP address पता है और आप उसी device का MAC address जानना चाहते हो तो ARP उसकर करके हम वो कर सकते हैं MAC address जान सकते हैं और अगर आपको MAC address पता है और आप उसी device का IP address जानना चाहते हो तो इसके लिए हम उसकरेंगे RARP protocol Preverse Address Resolution Protocol I hope सामा जागया आपके लिए, इतनाही Thank you